YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हरियाणा में चुनावी माहौल तैयार हो गया है और इसी बीच कांग्रेस आलाकमान ने प्रदेश में बदलाव के संकेत दिए हैं। हालाँकि अभी तक खुलकर बात सामने नहीं आई है, लेकिन हरियाणा के नेताओं की दिल्ली दरबार में बढ़ती हाजिरी से कांग्रेस के वरिष्ठ नेता भी अब हरकत में आ गए हैं। जानकारों की माने तो हरियाणा में अगर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष का बदलाव होता है तो लिस्ट में दो महिलाओं समेत तीन दलित नेताओं के नाम शामिल हो सकते हैं। इनमें से दो महिलाएँ और एक पुरुष शामिल है। हरियाणा में हाईकमान किसी भी तरह से कोई रिस्क नहीं लेना चाहता है। हरियाणा में चुनावी माहौल को देखते हुए जिस प्रकार से सभी नेता अपने अपने इलाकों में एक्टिव हो चुके हैं, उसी को देखते हुए हाईकमान भी अब फूंक फूंक कर कदम रख रहा है। माना जा रहा है कि हरियाणा में अगर प्रदेश अध्यक्ष को बदला जाता है तो राज्यसभा सांसद कुमारी सैलजा और हुड्डा गुट की तरफ से पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल लिस्ट में सबसे आगे हैं। इसके अलावा उदयभान का नाम भी इसमें शामिल है। इससे पहले कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर हरियाणा में कार्यभार संभाले हुए हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से हुड्डा खेमे के नेता लगातार हाईकमान से मिलकर अध्यक्ष बदलने की मांग कर रहे हैं। हुड्डा गुट के लोग भूपेंद्र सिंह हुड्डा को जिम्मेदारी सौंपने की मांग कर रहे हैं। तो हरियाणा कांग्रेस में बदलाव के संकेत मिल रहे हैं और जल्द ही हरियाणा कांग्रेस में अध्यक्ष पद की जो कमान है वो बदली जा सकती है, किसी और के हाथ में जा सकती है, जो जानकारी अभी तक मिल पा रही है और बदलाव के संकेत जो है वो मिल रहे हैं। ऐसे में अगर कमान सौंपने की बात करें तो इस लिस्ट में तीन लोगों के नाम जो है अभी तक सामने आ रहे हैं। इसमें माना जा रहा है कि अशोक तंवर की जगह अगर किसी और को हरियाणा कांग्रेस की कमान दी जाएगी तो राज्यसभा सांसद कुमारी सैलजा और साथ ही पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल, इन दोनों का नाम इस लिस्ट में सबसे आगे चल रहा है। इसके अलावा उदयभान का नाम भी इसमें शामिल हो रहा है। तो ऐसे में आपको बता दें कि संकेत यही है कि हरियाणा में कांग्रेस के अध्यक्ष की कमान जो है वो बदली जा सकती है, किसी और के हाथ में जा सकती है। अभी तक अशोक तंवर के हाथ में एक कमान है, वो हरियाणा में प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, लेकिन चुनावों के मद्देनजर हाईकमान की ओर से, आलाकमान की ओर से जल्द ही बदलाव जो है किए जा सकते हैं।